हाँ जी, गुड इवनिंग। इस सिनारियो वन मैं बात कर रहा हूँ MTP Series 1 जो कि सितंबर 2024। एक क्वेश्चन केस सिनारियो वन रेपो का रीपर्चेस ऑप्शन, तो इसमें कुछ खास बात थी लगता। और दूसरा क्वेश्चन था वो एनएवी का था, मतलब यार म्यूचुअल फंड का था, और मैं वो क्वेश्चन बिल्कुल नहीं करवाने वाला हूँ जो ऑलरेडी हमने किया। ये क्वेश्चन भी नया नहीं था, ये भी बस क्वेश्चन नंबर जो टेन था ना वो थोड़ा सा ऐसा था कि ये इस टाइप का क्वेश्चन किया नहीं था। सर कौन सा शॉर्टनी रेशियो, शॉर्टनी रेशियो क्या होता है? तो वैसे आ, हम परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन चेक करते हैं म्यूचुअल फंड का। इसमें अगर शार्प रेशियो है तो स्टैंडर्ड डेविएशन आ जाता है, अगर ट्रेनर रेशियो है तो बीटा आ जाता है। लेकिन शॉर्टनी रेशियो में होता क्या है, हमें डाउनसाइड स्टैंडर्ड डेविएशन, मतलब एक बेंचमार्क है, एक बेंचमार्क रिटर्न, उससे कम का स्टैंडर्ड डेविएशन चेक करते हैं। बैंक बेंचमार्क स्टैंडर्ड डेविएशन उससे कम, डाउनसाइड स्टैंडर्ड डेविएशन। तो सर हमें ज़्यादा डाउनसाइड डेविएशन, डाउनसाइड डेविएशन नीचे लिखते हैं, ठीक है, डाउनसाइड डेविएशन एक बेंचमार्क से कम, कोई बात नहीं है सर, ये हमारे सिलेबस में है कि नहीं मायने नहीं रखता, पर इसका आंसर डाउनसाइड डेविएशन का एक्सपेंसेस रेशियो हो नहीं सकता। शार्प रेशियो में तो टोटल स्टैंडर्ड डेविएशन आता है, ट्रेनर रेशियो में तो बीटा आता है, तो शॉर्ट इनर रेशियो ही आएगा। देख लेना, थियरी है। फिर से बोल रहा हूँ, शॉर्ट इनर रेशियो का क्वेश्चन नहीं है ना हमने किया। केस सिनारियो थ्री, इसमें भी कुछ खास बात नहीं थी, डेरिवेटिव का नॉर्मल क्वेश्चन था, और नॉर्मल क्वेश्चन मेरे ख्याल से इस यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं, बस ये थोड़ी सी बात समझने की था कि यार इन द मनी क्या होता है। जब एक्सरसाइज प्राइस और करंट मार्केट या मार्केट प्राइस इक्वल हो तो उसे बोलते हैं in the money. Exercise price और मार्केट प्राइस नहीं, ये तो एट द मनी हो गए। सर कॉल ऑप्शन है क्या? यस, कॉल ऑप्शन में सर करंट मार्केट प्राइस ज्यादा होना चाहिए किससे? एक्सरसाइज प्राइस से। तो अगर यहाँ देखो ध्यान सर, एक्सरसाइज प्राइस है 150, ऑप्शन कौन सा है जी? ऑप्शन सर कॉल ऑप्शन है। तो सर 150 से ज्यादा होगा मार्केट प्राइस तो उसे इन द मनी बोलते हैं। और सर कितनी बार ज्यादा दिखाई दे रहा है? एक बार, दो बार, तीन बार। तो call option in the money कब कहलाएगा? तीन बार, इन तीन सिनारियो में इन द मनी है। और call option at the money कब कहलाएगा? तो एक भी ऐसा सिनारियो नहीं है कि उसमें एट द मनी है, तो in none of the scenario.
तो एमसीक्यूज थे। आगे बढ़ रहे हैं। एक क्वेश्चन नंबर फोर जो कि Real Options, Real Options का इंतजार मैं बहुत दिनों से कर रहा हूँ। Real Options का क्वेश्चन है, बाइनोमियल का क्वेश्चन था। अ, अगर देखोगे आपकी एमटीपी में तो उसमें दिखाई देगा question number two B, question two. हालाँकि ये, अ, क्वेश्चन हम ऑलरेडी कर चुके हैं, पर फिर भी मुझे नहीं मालूम आपने किया होगा कि नहीं किया होगा, एक बार रफली डिस्कस कर लेते। बोले PF is already in production of fertilizers, ठीक है, और नया प्लांट बनाने का सोच रहे, उसका एनपीवी निकल गया दो सौ करोड़, एनपीवी है दो सौ करोड़, ठीक है सर, एनपीवी है दो सौ करोड़। अब उनका ये कहना है कि मार्केट कंडीशन या तो फेवरेबल भी हो सकता है या तो अनफेवरेबल भी हो सकता है। अगर फेवरेबल होगा तो एनपीवी बढ़ जाएगा, कितने परसेंट से बढ़ जाएगा, तीस परसेंट से, तो दो सौ प्लस तीस परसेंट तो दो सौ साठ एनपीवी आ सकता है। पर मार्केट की कंडीशन खराब रही तो फोर्टी परसेंट से एनपीवी डाउन हो, दो सौ माइनस फोर्टी परसेंट, उस कंडीशन में एनपीवी एक सौ बीस आएगा। अभी एनपीवी है दो सौ, दो सौ साठ भी आ सकता है, एक सौ बीस भी आ सकता है। और बोले अगर आपको लगता है कि आप कंटिन्यू नहीं करना चाहते तो आप इसको बेच भी सकते हो। It means एक ऑप्शन है, this is Real Option. आपके पास एक ऑप्शन है कि आप चाहो तो एक सौ साठ करोड़ में बेच सकते हो। तो सर ये ऑप्शन कौन सा है? ये ऑप्शन आपका हो गया put option, value of abandonment option. पढ़ा हुआ है, ढंग से पढ़ाया है, Real Options. सर उसका वीडियो डाल दोगे कि डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा भाई? तो सर अगर दो सौ साठ हुआ तो हम ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं करेंगे, जीरो। अबंडनमेंट की कोई वैल्यू है कि अगर यहाँ बंद कर देंगे तो हमको यार एक सौ साठ तो मिलेगा मिलेगा, तो हमको जीरो भी मिल सकता है, हमको एक सौ साठ भी मिल सकता है। और इस बात की हमको क्या निकालना पड़ेगा, प्रोबेबिलिटी। और प्रोबेबिलिटी कौन सा, रिस्क न्यूट्रल। और रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी वैसे तो आप R minus D U minus D से भी निकाल सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आर माइनस डी, आर का मतलब रिस्क फ्री रेट, मतलब सर वन पॉइंट जीरो एट, ठीक है, डाउन होने का कितना दिख रहा है आपको पॉइंट सिक्स, और यहाँ जाएगा one point three zero minus point six, ऐसा करके भी निकाल सकते हो। और दूसरे तरीके से भी मैंने समझाया है, इस तरीके से भी मैंने आपको समझाया हूँ Real Options का। डिस्क्रिप्शन में वीडियो चेक कर लेना, हालाँकि एक साल पहले का वीडियो है, यही क्वेश्चन होगा। अब प्रोबेबिलिटी है तो यार जीरो मिल सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटी है और इसकी प्रोबेबिलिटी रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी, तो this is value of put option. Easy है, इजी। ये वाला क्वेश्चन देखकर जाना भाई लोग, जाना जा।
अच्छा डिवाइडेड बाय 1.08, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 5, मतलब सर क्वेश्चन नंबर एमटीपी का बोलो ना, एमटीपी में देखने जाओगे तो क्वेश्चन नंबर थ्री बी मिलेगा। Question number three B, please ये क्वेश्चन देखकर चले जाना, अच्छा क्वेश्चन है। सर इसके पीछे वजह क्या है? क्योंकि इसमें दो कॉन्सेप्ट को मिक्स है, एक है गियरिंग ऑफ बीटा वो जुड़ा हुआ और एफ सी एफ एफ वाला है। एक बार क्वेश्चन में पढ़ रहा हूँ। There is a privately held company X Private Limited that is operating into retail space and now scouting a angel investor for and ठीक है। The unlevered beta based on the industry in which operate is 1.5. Unlevered beta मतलब सर ऐसी कंपनी जिसमें ओनली इक्विटी है, मैं बिल्कुल सिंपल सा कॉन्सेप्ट, और उसका बीटा दिया है, ओवरऑल बीटा भी बोल सकते। ऐसी कंपनी जिसमें ओनली इक्विटी से फंडिंग होती है उसका बीटा दिया है 1.8, जिसको बोला जाता है अनलीवर्ड। अनलीवर्ड बीटा को लीवर्ड में कन्वर्ट करना। पर हम जिस कंपनी में पैसा लगा रहे हैं उसमें डेट है और रेशो दे रखा है, डेट का है 40 और इक्विटी का है 60। तो ओवरऑल बीटा सेम इंडस्ट्री का एक ही होता है, ये बात हो चुकी थी। आरएफ दिया है 5% और आरएम दिया है 11%। तो हमको सबसे पहले इस कंपनी का केई निकालना पड़ेगा और केई के लिए RF plus RM minus RF into beta, और बीटा कौन सा लेना पड़ेगा हमको, इक्विटी बीटा। तो सर ये वाला इक्विटी बीटा नहीं ले सकते, हमें इक्विटी बीटा इसका लेना पड़ेगा। तो अब इक्विटी बीटा कैसे, और इक्विटी बीटा से केई निकलेगा, फिर केडी निकलेगा और फिर डब्ल्यू एस सी से डिस्काउंटिंग कर देंगे, बस इतनी सी बात थी। तो सर सबसे पहले ओवरऑल बीटा कितना है 1.8, फिर हम लिखते हैं बीटा ऑफ इक्विटी, ऊपर क्या आएगा, ऊपर आएगा सर इक्विटी बीटा, तो इक्विटी 60 और नीचे आ जाएगा 60 प्लस 40 जो है वो क्या है सर, वो तो डेट है, उसको 1 माइनस टैक्स करना पड़ेगा आफ्टर टैक्स, चालीस into point seven twenty eight, इससे क्या निकल जाएगा मेरा इक्विटी बीटा।
Sixty plus eight, eighty eight, तो one point eight into eight divided by sixty. Equity beta में निकल गए टू पॉइंट सिक्स फोर, ठीक है। ये गियरिंग ऑफ बीटा पढ़ लेना भाई लोग। अब यार हमको के ई मिल गया, के डी भी मिल सकता है, ट्वेल्व परसेंट दिया है और थर्टी परसेंट है, तो ट्वेल्व इंटू पॉइंट सेवन, तो सर एट पॉइंट। अब ये निकल गया हमारा के डी और के ई कितना, आर एफ कितना, आर एफ है पाँच plus eleven minus five in two point six four, eleven minus five four plus plus five. अब ये तो आ रहा है ट्वेंटी पॉइंट एट फोर, तो डब्ल्यू एस सी सी निकाल लेते के ट्वेंटी पॉइंट फोर और इक्विटी है point six plus eight point four और डेट है point four, W S C C निकल गए twenty point six point six point eight four है यार, तो twenty point eight four in point six eight point four into point four, fifteen point eight six. Discounting कर लीजिए और डिस्काउंटिंग करने पे जो आएगा वो आ जाएगा वैल्यू ऑफ फर्म। बस fifteen point eight six four percent से हमने डिस्काउंटिंग किया, दस बारह पंद्रह, ये डिस्काउंटिंग करने पे ये आ गया, this is value of X. Question अच्छा, इसमें दो चीज़ें, गियरिंग ऑफ बीटा का भी यूज हुआ, हालांकि ये क्वेश्चन आपसे बन जाता है, इसमें नया कुछ। ओके सर, सर इसके अलावा, इसके अलावा और कोई क्वेश्चन नहीं है करने के लिए एमटीपी में। इसके अलावा सारे क्वेश्चन, एक फॉरेक्स वॉरेक्स का क्वेश्चन है, ये सब आपसे बन जाएगा एमटीपी में, बस इतना ही। थैंक यू। अब चलते हैं एमटीपी सीरीज नेक्स्ट वीडियो।